हेलो दोस्तों, आज हम दिखाने वाले हैं रेडमी का जो नोट 10 मॉडल है उसमें अगर एफ आर पी लॉक लग जाता है या तो एम आई अकाउंट जो कुछ भी लग जाता है तो उसको कैसे हटाएंगे, तो इस वीडियो में आप बने रहिए, पूरा दिखाएंगे इस वीडियो में। तो इसके लिए सबसे पहले जो करना है, आपको डिवाइस को डिसेंबल करना है, क्योंकि टेस्ट पॉइंट के दौरान ई डी एल पॉइंट के थ्रू इसको हम फ्लैशिंग करेंगे या तो एफ आर पी हटाएंगे। तो इसके लिए यू एम टी का जो मल्टी टूल का क्यूसीफायर है उसको ओपन कर लेते हैं और ट्वीजर के थ्रू दो पॉइंट को शॉर्ट करके डिवाइस को पीसी के साथ कनेक्ट कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले मल्टी टूल को ओपन कर लिए हैं, उसके बाद आपको बस इसी में चूज कर लेना है एफ आर पी, उसके बाद एग्जीक्यूट में क्लिक कर देना है और ओके में प्रेस कर देना है। उसके बाद डिवाइस को आपको ट्वीजर के थ्रू ई डी एल पॉइंट जो हम शो करवा देंगे उसको कनेक्ट करके पीसी के साथ आपको यू एस बी कनेक्ट कर लेना है। तो झट से ही जो एफ आर पी का लॉक लगा होगा वो हट जाएगा। देखिए ये प्रोसेस अभी शुरू हो जाएगा। देखिए, और दोस्तों अगर चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में रखे बेल आइकन का दबा लीजिए ताकि लेटेस्ट कोई टेक्नोलॉजी वीडियो हमारी चैनल पे अपलोड होता है तो सबसे पहले इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाता है। और दोस्तों ये लेटेस्ट सिक्योरिटी पेज था जो REDMI NOTE 10 का, वो लेटेस्ट वाला सिक्योरिटी पेज था, वो आपका जो मी you आई 14 में था तो और एंड्रॉयड 12 में ये मौजूद था, तो ये भी रिमूव हो चुका है ऑलरेडी। और डिवाइस को बस आपको सेटअप कर लेना है और कुछ नहीं। Thank you दोस्तों, वीडियो में पूरा बने रहने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट एक अच्छे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और दोस्तों देखिए, यहाँ से आपको बस कुछ नहीं करना है, आपको डिवाइस को यहाँ से सिंपल के तरीके से सेटअप कर लेना है। Thank you दोस्तों, thanks for watching.